Welcome back friends, ये हमारे video number 19 C programming series के लिए। और इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि कैसे हम एक factorial का प्रोग्राम यहाँ पे क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि एक्चुअल में factorial होता क्या है, then इसका हम यहाँ पे प्रोग्राम भी क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे हमको factorial कैलकुलेट करना है। तो देखिए factorial एक तो आप सिंपली लूपिंग की मदद से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, आगे हम देखेंगे रिकर्सन की मदद से भी factorial निकाल सकते हैं, एंड इसके लिए इनबिल्ट हमारे फंक्शंस भी होते हैं। तो यहाँ पे हम सिंपली लूपिंग की मदद लेंगे factorial को कैलकुलेट करने के लिए। तो factorial आपका सिंपल था, इसको हम इस तरीके से दिखाते हैं, जैसे आपका फोर factorial है तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा four into three into two into one, यानी कि उस नंबर से वन तक आपके जितने भी नंबर्स हैं उनको आपस में हम मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे यहाँ पे आपका four three times twelve into two times आपका ट्वेंटी फोर, तो फोर का factorial होता है ट्वेंटी फोर। ऐसे अगर आप फाइव का factorial निकालेंगे तो सिंपली आपको मिलेगा five into four into three into two into one, यानी कि सिंपल सा है, आप फाइव फोर जा twenty, twenty into three sixty and two one twenty. तो सिंपल है, आपका फाइव factorial होता है वन ट्वेंटी। तो हमको इसमें सिंपल सा एक लूप चलाना है। वो लूप आप चाहें तो रिवर्स ऑर्डर में चलाएं, यानी कि नंबर से लेकर आप वन तक चला सकते हैं, या वन से अगर आप फाइव तक चलाएंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि केवल हमको यहाँ पे मल्टीप्लाई ही करना है। तो स्टार्ट करते हैं डायरेक्टली इसका प्रोग्राम हम यहाँ पे देखते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे इंक्लूड करेंगे हमारी हेडर फाइल, जो कि है standard input output header file, जिसकी मदद से हम प्रिंटफ एंड स्कैनएफ को यूज़ करते हैं। Then आपका आएगा यहाँ पे मेन फंक्शन, यानी कि जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है किसी भी लूप का। एंड then हम यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे अपने वेरिएबल्स को। तो पहले तो आपका एक नंबर वेरिएबल आएगा, यानी कि जिसके अंदर हम नंबर यहाँ पे देंगे। एंड then हम एक लूप के लिए यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल ए, एंड एक हम यहाँ पे factorial को, आपका जो factorial हम क्रिएट करेंगे तो इसके लिए हम एक यहाँ पे कोई भी वेरिएबल ले लेते हैं, फॉर एग्जांपल एफ हम यहाँ पे ले लेते हैं factorial के लिए, एंड इसको हम इनिशियलाइज करते हैं वन से। देखिए अगर आप कोई भी प्रोग्राम क्रिएट करते हैं, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर आप कोई भी प्रोग्राम क्रिएट करेंगे जिसमें कि आपको सम निकालना हो, for example sum of first and natural number हो, सम ऑफ ऑड नंबर्स हो, या आपने फिफ्टी टू हंड्रेड के बीच में जो नंबर्स हैं इनका सम निकालना है, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम इनिशियलाइज करते हैं एक वैल्यू को जहाँ पे स्टार्टिंग वैल्यू होती है जीरो, यानी कि एक ऐसा वेरिएबल जिसमें स्टार्टिंग में जीरो होता है। लेकिन जब भी आप कोई भी ऐसा प्रोग्राम क्रिएट करेंगे जहां पे आपको मल्टीप्लाई करना है, जैसे यहाँ पे हमको पूरे ही सीक्वेंस को यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है आपस में, तो यहाँ पे जो स्टार्टिंग वैल्यू हम यहाँ पे वन ले सकते हैं, क्योंकि वन से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे रिजल्ट में कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे तभी हमने जो factorial है उसमें इनिशियलाइज किया है वन से। तो अब हम यूजर से यहाँ पे नंबर रीड करते हैं।
एंटर द नंबर, यूज़र यहाँ पे एक नंबर एंटर करेगा, तो इसको हम रीड करेंगे सिंपली स्कैनएफ फंक्शन की मदद से, परसेंट डी एंड देन आपका एड्रेस ऑफ नंबर। तो इससे हमने यहाँ पे नंबर रीड किया। देन हम यहाँ पे लूप को रन करेंगे फॉर ए इक्वल्स टू, आप चाहें तो रिवर्स ऑर्डर में रन कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको नॉर्मली भी रन कर सकते हैं। तो फिलहाल हम वन से लेकर इसको हम रन करने वाले हैं नंबर तक, यानी कि जो भी आप नंबर डालेंगे, फॉर एग्जांपल फिफ्टीन, ट्वेंटी, जो भी आप नंबर डालते हैं तो वन से लेकर ये लूप आपका वहाँ तक चलने वाला है। देन लूप का जो इंक्रीमेंट स्टेटमेंट है वो भी हम यहाँ पे लिखते हैं एंड इसके अंदर आपने कुछ नहीं करना, केवल एफ इक्वल्स टू यानी कि factorial equals to F multiply by जो आपका ये लूप है। यानी कि सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो इस लूप की जो ए की वैल्यू होने वाली है वो है वन, एफ के अंदर या factorial के अंदर आपका ऑलरेडी वन है तो वन इंटू वन एफ के अंदर स्टार्टिंग में आ जाएगा वन। देन आपका लूप की वैल्यू चेंज होके हो जाएगी टू एंड आपका factorial में ऑलरेडी वन है तो टू इंटू वन आंसर आपको मिलेगा टू। नेक्स्ट टाइम आपकी लूप की वैल्यू होगी थ्री, तो थ्री इंटू टू आपको रिजल्ट मिलेगा सिंपली सिक्स। ऐसे ही आपको नेक्स्ट टाइम इस तरीके से आप इटरेट करते हुए चलेंगे तो जो भी आप नंबर डालेंगे वहां तक ये मल्टीप्लाई होके सिंपली आपको रिजल्ट दे देगा। अब देखिए हमने यहाँ पे करली ब्रेसेस यूज नहीं किए, कंपाउंड स्टेटमेंट नहीं बनाया, क्योंकि बाय डिफॉल्ट कोई भी आपका लूपिंग स्टेटमेंट हो या कंडीशनल स्टेटमेंट हो वो अपने बाद एक ही स्टेटमेंट को रन करता है। तो फिलहाल हमको एक ही स्टेटमेंट रन करना है तो हमने यहाँ पे जो करली ब्रेसेस है उनको यूज नहीं किया है। तो इसके बाद डायरेक्टली जो नेक्स्ट स्टेटमेंट है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ factorial इज, जो factorial है हमारा वो परसेंट डी में आएगा और ये है आपका एफ नाम के वेरिएबल में। इसके बाद फाइनली रिटर्न जीरो एंड हमारा प्रोग्राम कंप्लीट यहाँ पे होता है। तो इसको मैं रन करके यहाँ पे देखता हूँ। सबसे पहले फोर का ही factorial चलिए हम चेक करते हैं, तो फोर का factorial होता है ट्वेंटी फोर। ऐसे अगर आप यहाँ पे फाइव का factorial निकालेंगे तो फाइव का होता है वन ट्वेंटी। और अगर हम कोई हायर नंबर यहाँ पे चेक करें फॉर एग्जांपल सेवनटीन, तो इसका तो देखिए माइनस में आ रहा है। अब ये माइनस में इसलिए आया क्योंकि रेंज होती है अप टू इलेवन डिजिट आपका सिंपली यहाँ पे इंटीजर की, और ये आपकी वैल्यू जो है सपोर्ट नहीं कर रहा क्योंकि जो सेवनटीन है इसका factorial काफ़ी ज़्यादा आएगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे अगर मैं इसको यहाँ पे लॉन्ग करूँ, अगर मैं इसको लॉन्ग इंटीजर यहाँ पे करता हूँ तो लॉन्ग इंटीजर में हम देखते हैं लॉन्ग इंटीजर से शायद इसकी वैल्यू जो है ये सपोर्ट करे, तो लॉन्ग इंटीजर इसको हम ले लेते हैं, इसको हम रीरन यहाँ पे करते हैं और दोबारा सेवनटीन। तो अभी देखिए अभी भी इसकी रेंज नहीं है, तो इसका हम वैल्यू यहाँ पे चलिए एक कम वैल्यू हम चलाते हैं, देखते हैं कि इसकी रेंज अप टू कितने तक ये देता है। अगर हम ट्वेल्व का factorial निकालें तो देखिए ट्वेल्व में भी ये दे रहा है, लेकिन ये उसमें नहीं दे रहा क्योंकि वहाँ पे जो वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आ रही है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से आप किसी भी नंबर का यहाँ पे factorial कैलकुलेट करते हैं। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर एट नाइनटीन। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नंबर ट्वेंटी।